सिंग्रॉली पुलिस अधिक्षक के नशे के विरुद चलाय जा रहे अभियान में विंडे नगर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने एक दमपत्ती को स्मैक और नगदी के साथ पकड़ा है। पुलिस को काफी समय से पती पतनी के खिलाफ इसके शिकायत मिल रही थी जिसके बाद दबश देने पर दमपती के पास करीब 30 ग्राम स्मैक और 19 लाख रुपे नगदी बरामद हुई है। CSP देविस पाठक ने बताया कि विल नगर थाना प्रभारी यूपिस सिंग को कई दिनों से यह जानकारी मिल रही थी कि गहिल गड़ और नवजीवन विहार सेक्टर नमबर 3 निवासी महिला फूलमती शहा और उसका पती रतिलार शाह स्मैक की बिक्री कर रहे हैं। मुखबीर की सूचना पर थाना प्रभारी यूपिस सिंग ने जाल बिचाया लेकिन महिला इतनी शातिर थी कि कभी महिल गड़ और कभी सेक्टर नमबर 3 में आ जाकर स्मैक की बिक्री कर रही थी। वह कभी भी पुलिस के हाथ नहीं लगी महिला ने अपने घर के चारों तरफ CCTV कैमरे लगा रखे थे जिससे वहां हमेशा बस जाती लेकिन पुलिस की सक्रियता से पती-पत्नी दोनों को गिरफ़तार कर लिया गया है। और दोनों को खिलाफ NDPS X के तहत कारवाही कर उनके कब्जे से स्मैक और लगदी जब्त कर ली गई है। इसमैक की कीमत लगबग एक लाग परपन हजार रुपए बताई जा रही है। जनुरी मीन मताना ब्रण में इसमैक की केश में विपपार हुथा। इसके पहले शराब तसक्री के काम लगट तकी की सराभ दी महम गये हैं इसके तुछार इलावा आप लाग अगवान तोरा भी एक सादा तसक्री अब्राव की इसकी का बनाए गया है। इसका वारका भी है शाहाग जिलारा वांपदरू कि खाना साहगर जिलास मनदरू को पांसों राम इसमें एकी साथ टीम साथ पढ़ा है इसलिए गुदाई जमीदिक बिन नगर खाना प्रभायरी यूपी सिंग के नेत्रिक्व में खाना बिन नगर की पुलिस द्वारा एक प कभजे से बिलाकर साथे टीस ग्राम हिरोई यह स्मैक यप्त की गई है और इनके पास से कभजे से लगी रकम उनीस लाग शाइसो जाओगा रुपए की यप्ति की गई है अभी कारवाही लगाता चल रही है और पूस्ताज की जाए रहे है लुट्ग बिलब गयाँ तो प्रूब इनके बडिया शुट्टि कुछे तो बीड बेस्ट फर दिए ट्मेश चाल 744 0 777 11 जाओन in the Google University, the pioneers in skill development with focus on creating industry ready professionals Join India's premier skill based university, Rabindranath Tagore University आप देख रहे हैं दखल न्यूज